Friends, welcome to my YouTube channel Stocks In News. आज सब आप सबकी काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी कि Paras Defence स्पेस टेक्नोलॉजीज़ में क्या आगे किया जाए उसके बारे में। हालांकि मैंने पहले भी वीडियो बना के बताया था, लेकिन अगर प्रीवियस डे की क्लोजिंग की बात करें तो फिर से ये आपको एक लोअर सर्किट में फ्रीज होता हुआ नजर आया है और 927 पर फिलहाल ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अगर हम ये स्टॉक का 52 वीक हाई देखें तो 1258 के आसपास है और अभी ये स्टॉक आपको मिल रहा है 927। तो काफ़ी गिरावट हुई है ये स्टॉक में, लेकिन आ, हमें ये बात ध्यान रखना है कि लिस्टिंग प्राइस, आप ipo प्राइस बैंड देखेंगे तो 167 के आसपास इसका ipo प्राइस बैंड था। ये स्टॉक लिस्ट हुआ था ऑलमोस्ट 460 रुपीज़ पे, वहाँ से ये स्टॉक ने एक अपमूव दिखाया और ये 1250 के लेवल तक को टच करके नीचे आया है। तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग आप कह सकते हैं लिस्टिंग गेन दिया है, काफ़ी अच्छा अपमूव भी ये स्टॉक ने दिखाया है पोस्ट लिस्टिंग ऑल्सो। तो अब देखिए फंडामेंटल्स भी और कंपनी के फाइनेंशियल्स भी इम्प्रूव होने चाहिए अकॉर्डिंगली फॉर कंपनी टू मतलब इसको और अच्छा रिटर्न देने के लिए और वापस से अपने ऑल टाइम हाई पे जाने के लिए। कंपनी ऑलरेडी नीचे से बहुत ऊपर भाग चुकी है, तो अब ग्राउंड रियलिटी मतलब कंपनी के फंडामेंटल्स और फाइनेंशियल्स इंप्रूव होंगे या कोई अच्छी न्यूज़ आएगी तो ही ये स्टॉक में आप एक फर्दर अपमूव देख पाएंगे, बिकॉज न्यूज़ बेस्ड रैली थी और जो मार्केट के सेंटिमेंट बेस्ड जो रैली थी वो ऑलरेडी हो चुकी है इस स्टॉक में। अगर हम इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखें तो 88.3% का पॉजिटिव रिटर्न बना के दिया है। पिछले 5 दिन की बात करें तो लगातार ये स्टॉक में सर्किट लगता ही जा रहा है और लोअर सर्किट में बार-बार फ्रीज हो रहा है, तो सेलिंग की कोई अपॉर्चुनिटी भी नहीं मिल रही है ये स्टॉक में। तो देखिए आज के दिन की बात करें तो जैसे मैंने अपने प्रीवियस वीडियोस में भी मेंशन किया था, 950 का एक छोटा सा सपोर्ट था ये स्टॉक का जो इसने तोड़ा है और आज क्लोजिंग बेसिस पे ये 927 पे क्लोज हुआ है। तो कहाँ तक ये स्टॉक गिर सकता है वो एक बार देखते हैं। देखिए ये कंपनी का वन डे का चार्ट पैटर्न है, जैसे मैंने आपको मेंशन किया था लगातार सर्किट लगाते हुए ये स्टॉक ऊपर गया है, फिर थोड़ा सा नीचे आया, फिर सर्किट लगाया है ये स्टॉक ने और अभी आप देखेंगे तो ये स्टॉक लगातार नीचे आ रहा है, लोअर सर्किट लगाते हुए ये स्टॉक आपको नीचे दिख रहा है और फिलहाल इसने अपना 950 का जो एक छोटा सा सपोर्ट था उसको भी ब्रेक डाउन कर लिया है। तो ये स्टॉक कहाँ तक गिर सकता है अगर हम समझना चाहें तो बेसिकली अगर हम फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल ये इसके चार्ट पे लगाएंगे तो देखिए इसने ऑलरेडी 0.23% का करेक्शन ये स्टॉक ऑलरेडी दिखा चुका है according to the Fibonacci retracement. देखिए कोई भी अच्छी कंपनी जो रहती है वो हमेशा उसके जो 0.38% का जो लेवल रहता है वहाँ पे सपोर्ट लेती है। अगर हम इसके ऑल टाइम हाई से जो 1258 के आसपास है, अगर वहाँ से 0.38% कैलकुलेट करेंगे तो वो लगभग लेवल आपको आएगा 779, 780 के आसपास। तो 780 के पास ये स्टॉक को एक अच्छा सपोर्ट मिलना चाहिए।
और अगर आप इसके चार्ट्स को भी एनालाइज करेंगे तो देखिए जब भी कोई स्टॉक गैप अप ओपनिंग होता है तो वो स्टॉक रिटेस्ट करने हमेशा आता है, उसका ये जो गैप रहता है इसको फिल करने आता है, उसके अकॉर्डिंग भी ये लेवल निकल के आता है अराउंड 752। तो 750 से लेकर सेवन एटी के आसपास ये स्टॉक का एक अच्छा, ये स्टॉक का एक अच्छा सपोर्ट जोन बन के आ सकता है अगर ये स्टॉक में फर्दर गिरावट होती है तो। लेकिन सबसे पहले स्टॉक को अपना जो लोअर सर्किट लगा रहा है उसमें से बाहर निकलना पड़ेगा, तो ही आप इसमें कुछ सेलिंग इनिशिएट कर पाएंगे, या आपको कुछ इसमें इन्वेस्टमेंट करना है या ट्रेडिंग है तो आप तभी स्टॉक को सर्किट से निकलने दीजिए। स्टॉक को सर्किट में आज के दिन भी ये सर्किट में फ्रीज होता हुआ, लोअर सर्किट में फ्रीज होता हुआ नजर आया, because market overall ही काफ़ी सेलिंग प्रेशर था मार्केट में। तो जब तक ये स्टॉक सर्किट लिमिट से निकलता नहीं है, इसमें कोई भी पोजीशन बनाने का या कोई भी तरीके के ट्रांजैक्शन नहीं करना चाहिए। स्टॉक को थोड़ा संभलने दीजिए। मैंने आपको लेवल्स बता दिए हैं कि अकॉर्डिंग टू फिबोनाची रिट्रेसमेंट 0.38% अगर आप कैलकुलेट करेंगे इसके ऑल टाइम हाई से तो वो लगभग लेवल आता है 780 के आसपास। और चार्ट्स में भी ये गैप जो है ये स्टॉक फिल करने आ सकता है और वो लेवल आके निकलता है 752 का। तो 752 से लेकर 780 के बीच में एक अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन हो सकता है ये स्टॉक के लिए अगर इसमें गिरावट कंटिन्यू रहती है तो। तो ये बेसिकली उन लोगों के लिए था जो Paras Defence में अपने आप को ट्रैप फील कर रहे हैं। देखिए आपने को ये बात ध्यान रखनी कि आपने स्टॉक हायर वैल्यूएशंस पे लिया है, आपने स्टॉक को चेस किया है, कंपनी अच्छी है, होल्ड एंड कंटिन्यू करिए और ये सब लेवल्स पे आप एवरेज करने का भी सोच सकते हैं। और फ्रेश बाइंग अभी ये स्टॉक में नहीं करिए। ये लेवल पे अगर स्टॉक सपोर्ट लेता है, यहाँ से ऊपर एक अप ट्रेंड दिखाता है, तभी इसमें बाइंग इनिशिएट करिए। एक वीडियो बना के बताया था आपको कि इनके रिजल्ट्स आने वाले हैं, तो इनके रिजल्ट्स आ चुके हैं। तो अब देखते हैं ये कंपनी के रिजल्ट्स कैसे आए हैं। अगर हम कंपनी का मार्केट कैप देखें तो एक स्मॉल कंपनी है, three, three thousand eight hundred and sixty seven crore का मार्केट कैप है, तो स्मॉल कैप की कंपनी है और एग्रोकेमिकल्स में काम करने वाली ये कंपनी है। और अगर हम स्टॉक का आर ओ सी ई और आर ओ ई देखें तो बेहद शानदार 52% एंड 41.6% रिस्पेक्टिवली है। चलिए कंपनी के फाइनेंशियल्स एक बार देख लेते हैं। देखिए जो भी केमिकल कंपनीज है सबकी जो आप कह सकते हैं रिजल्ट्स जो आए हैं, कुछ chemical companies yes like Aarti Industries, उन्होंने बहुत ही अच्छा रिजल्ट पोस्ट किया, but in as a whole majority अगर आप पेंट सेक्टर देखेंगे या केमिकल सेक्टर देखेंगे तो because of inflation, raw material के कॉस्ट बढ़ने की वजह से, क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ने की वजह से काफ़ी रेवेन्यू और प्रॉफिट मार्जिन पे कंपनीज के इम्पैक्ट आया है। तो ऐसा ही कुछ आप समझ सकते हैं कि India Pesticides Limited में भी हुआ है। अगर हम देखेंगे कंपनी के सेल्स, सो जून 2021 के कंपैरिजन में सितंबर 2021 में इनके सेल्स में एक मामूली सा इंक्रीमेंट आपको नज़र आएगा।
और अगर यही चीज़ आप ईयर ऑन ईयर बेसिस देखेंगे तो इनके सेल्स में आपको एक डिक्लाइन नज़र आएगा। अगर मैं सितंबर 2020 को सितंबर 2021 से कंपेयर करूँ तो सेल्स में एक डिक्लाइन है। ईयरली और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में थोड़ा सा इंक्रीमेंट आपको नज़र आएगा। अगर हम कंपनी के एक्सपेंसेस भी देखें तो उसमें आप देखेंगे कि कंपनी के एक्सपेंसेस है जो quarter on quarter basis increase हुए हैं और बट प्रोपोर्शनेटली इंक्रीज हुए हैं। अगर आप देखेंगे जितना सेल्स इंक्रीज हुआ है उसी के प्रोपोर्शन में आपको एक्सपेंसेस भी इंक्रीज होते हुए दिख रहे हैं। तो ऐसा कोई एग्जॉर्बिटेंट इंक्रीज तो नहीं है बट इंक्रीज है। तो उसमें आप देखेंगे कि मटेरियल कॉस्ट जो है इनका बढ़ते हुए नज़र आया है प्रीवियस क्वार्टर के कंपैरिजन में, और जो एम्प्लॉय कॉस्ट है वो भी इनका बढ़ा है। लेकिन मटीरियल कॉस्ट पे हमारा ज़्यादा ध्यान होना चाहिए because raw material cost बढ़े हैं over a period of time. अगर हम कंपनी का अदर इनकम देखें तो वो तो quarter on quarter basis almost same ही है। अगर हम इनका नेट प्रॉफिट देखें तो एक फ्लैट सा performance quarter on quarter basis ये कंपनी ने पोस्ट किया है। और अगर आप उसको ईयर ऑन ईयर बेसिस देखें तो उसमें आपको एक डिक्लाइन इनके नेट प्रॉफिट में नज़र आ रहा है। So quarter on quarter basis अगर हम कंपेयर करें इंडिया पेस्टिसाइड लिमिटेड के रिजल्ट्स को तो एक फ्लैट सा परफॉर्मेंस कंपनी ने दिया है और ईयर ऑन ईयर बेसिस इनके जो आप देख सकते हैं नेट प्रॉफिट में आपको एक डिक्लाइन नज़र आ रहा है। अगर हम कंपनी का मार्च 2020 से मार्च 2021 का एनालिसिस करें तो सेल्स में आपको एक इंक्रीज नज़र आएगा यहाँ पे, और कंपनी के जो नेट प्रॉफिट हैं वो आपको बढ़ते हुए नज़र आएंगे। जिससे मैंने मेंशन किया कि क्वार्टरली रिजल्ट्स कंपनी के फ्लैट आए हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस में इनके प्रॉफिट में भी, और जब कह सकते हैं जो सेल्स हैं उसमें भी आपको एक डिक्लाइन नज़र आएगा। तो देखते हैं मंडे के दिन मार्केट ये कैसे रिएक्ट करता है इसको लेकर। फ्लैट सा परफॉर्मेंस था कंपनी का, और जैसे मैंने मेंशन किया ये स्मॉल कैप की कंपनी है, वॉलेटाइल रह सकती है। अगर मार्केट को इनके रिजल्ट्स पसंद नहीं आते हैं तो हो सकता है स्टॉक में एक गिरावट हो। मैंने अपने प्रीवियस वीडियोस में इस पर बाइंग लेवल्स भी मेंशन किए थे कि अगर आप इस स्टॉक में पोजीशन बनाना चाहते हैं तो आप किस लेवल पे ये स्टॉक को बाय कर सकते हैं। तो आ, वो वीडियो आपने देखा नहीं है तो उसको भी चेकआउट कर लीजिएगा। और अगर आपके पास एक कंपनी है, देखिए स्मॉल कैप की कंपनी है और कंपनी ने फ़िलहाल जो रिजल्ट्स पोस्ट किए हैं वो बहुत फ्लैट से रिजल्ट्स पोस्ट किए हैं। और मतलब ये जो कंपनीज है आप इनको ट्रैक रडार पे रख सकते हैं। एक क्वार्टर से ये नहीं डिसाइड करिए कि कंपनी ख़राब हो गई है, एक दो क्वार्टर का वेट करिए। जैसे जैसे फाइनेंशियल्स इंप्रूव होंगे, अगर आपके इसमें होल्डिंग है आप अपनी होल्डिंग्स जो है वो फर्दर बढ़ा सकते हैं, लेकिन फ्रेश पोजीशन बनाने के लिए आप थोड़ा रुक सकते हैं। देखिए मार्केट मंडे के दिन कैसे रिएक्ट करता है, फिर ही इसमें बाइंग इनिशिएट करिए। अच्छी कंपनी है, छोटी कंपनी है तो उतना ही पैसा लगाइए जितना आप रिस्क लेने को रेडी हैं। बट जिस सेक्टर को बिलोंग करती है वो ग्रोइंग सेक्टर है और आने वाले में ये आने वाले समय में ये कंपनी भी आपको अच्छे रिटर्न्स बनाने की, देने की पूरी पूरी क्षमता रखती है, प्रोवाइडेड इनके फाइनेंशियल्स इंप्रूव हों।
तो अगली कंपनी जिसके बारे में हम बात करेंगे उसका नाम है Devyani international लिमिटेड। काफ़ी रिसेंटली ये लिस्टेड ipo इसका आया था इस कंपनी का। 57% के अराउंड का लिस्टिंग गेन ये दिया था, बट लिस्टिंग गेन के दिन ही ये स्टॉक में एक करेक्शन हमें नज़र आ गया था। फिर वहाँ से कभी स्टॉक अपना जो लिस्टिंग प्राइस है, जिस प्राइस पे लिस्ट हुआ था, उसको कभी तोड़ नहीं पाया। लेकिन ऑल्दो प्रीवियस डे मतलब मार्केट की क्लोजिंग के दिन पे मार्केट काफ़ी रेड में था, लेकिन ये स्टॉक ने थ्री परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है और पिछले पाँच दिनों में इसे फाइव परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न ये स्टॉक ने बना के दिया है। तो चलिए थोड़ा कंपनी के बिजनेस मॉडल को समझ लेते हैं। So Devyani International is the largest franchisee of Yum brands and operates the highest outlets of KFC's, Pizza Hut, Costa Coffee in India, and the company is the largest operators of quick service restaurant chain in India. It operates 655 stores across 155 cities in India as of March 31, 2021. So basically जो K F C, Pizza Hut, Costa Coffee हम सभी जाते होंगे, तो वहाँ के जो आउटलेट्स की बेसिकली फ्रेंचाइजी जो मिली है वो Devyani international हैंडल करती है। और Devyani International is a part of the R J corporation started by Ravikant Jaipuria in 1991। अब मुझे आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि इनकी सिस्टर कंपनी और कौन सी है जो स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है, और उनके पास भी आप कह सकते हैं बॉटलिंग की फ्रेंचाइजी है। तो इतना तो हिंट मैंने आपको दे दिया है। अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। कंपनी का Market कैप 14,755 करोड़ का Market कैप है, तो एक छोटी कंपनी है। स्टॉक का 52 वीक हाई देखेंगे तो 141 के आसपास है। देखिए जिस प्राइस पे ये लिस्ट हुआ था, इसकी लिस्टिंग गेन अप्रॉक्सीमेटली 57% के आसपास थी। तो इसके जो लिस्टिंग प्राइस है वहाँ तक, वहाँ पर लिस्टिंग डे के दिन ही वहाँ पर लिस्ट होने के बाद ये स्टॉक में लगातार एक सेलिंग प्रेशर दिखा है और कभी भी ये स्टॉक सो फार जब से लिस्ट हुआ है ये अपने लिस्टिंग प्राइस को नहीं तोड़ पाया है। तो देखिए ये स्टॉक में एक फर्दर अच्छा मोमेंटम तभी आएगा जब ये अपना जो इसका हर्डल है 141 के आसपास, जो इसका 52 वीक हाई भी है, अगर ये स्टॉक इसको तोड़ेगा तो एक काफ़ी अच्छे मोमेंटम के साथ ये स्टॉक ऊपर जा सकता है। अगर आर ओ सी ई देखें तो 9% का है और फेस वैल्यू 1 है। देखिए मैंने कल जब अपना कार ट्रेड पर भी वीडियो बनाया था तो मैंने आपको बोला था ये सब कंपनीज जो हैं ये फ्यूचरिस्टिक बिजनेस मॉडल पे काम करने वाली कंपनीज हैं, तो इनमें आप पोजीशन तभी बनाइए जब आपका लॉन्ग टर्म का विजन है। कोविड का इम्पैक्ट जो है ये सब बिजनेसेस पे बहुत आया था, जो कंज्यूमर फूड के आप कह सकते हैं जो बिजनेसेस थे उन पर बहुत आया, आया था और उसके जो रिफ्लेक्शन है हम इनके फाइनेंशियल्स पे क्लियरली देख पाएंगे। लेकिन लॉन्ग टर्म का विजन है तो ही आप Devyani international में पैसे लगाइए। हो सकता है Devyani international अगला Jubilant फूड भी बने, बट वो सब होने में टाइम लगेगा। अगर हम कॉन्स की बात करें तो stock is trading at 129.69 times its book value. Company has low interest coverage ratio. देखिए जब ये कंपनी का ipo आया था तभी ये काफ़ी प्रीमियम वैल्यूएशंस पे इसके ipo को, इसका ipo का प्राइस बैंड था जो सेट किया गया था। अर्निंग्स में एक अदर इनकम का काफ़ी बड़ा हिस्सा है and company's cost of borrowing seems high.
अगर हम कंपनी के तो अगर हम कंपनी के ईयरली एनालिसिस कर रहे हैं मतलब मार्च 2020 को मार्च 2021 से कंपेयर करें तो आपको इनके एक सेल्स में एक डिक्रीज़ नज़र आएगा। कंपनी के जो एक्सपेंसेस हैं वो भी आपको डिक्रीज़ होते हुए प्रोपोर्शनेटली नज़र आएंगे। और कंपनी ने कंपनी ने अपना एम्प्लॉय कॉस्ट जो है वो भी कम किया है, इसमें क्लियरली एविडेंट है, और मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी कम किया है। मैं ईयरली बेसिस की बात कर रही हूँ। कंपनी के अगर हम अदर इनकम देखेंगे तो अदर इनकम में ध्यान हमें इसलिए रखना है कि वो काफ़ी सिग्निफिकेंट इंक्रीज आपको नज़र आ रहा है इनके अदर इनकम में। अदर इनकम इंक्रीज होना कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये बात हमें अदर इनकम ये बताता है अगर वो ज़्यादा होती है कि कंपनी के कोर बिजनेस से कंपनी की ज़्यादा कमाई नहीं है, जो एक्सटर्नल सोर्सेज हैं वहाँ से ज़्यादा कमाई हो रही है। तो ये आपको ये बताता है कि क्या कंपनी अपना जो बिजनेस है, जो उसका कोर बिजनेस है, उसको ढंग से चला पा रही है कि नहीं। इस वजह से अदर इनकम पे भी आपकी हमेशा नज़र होनी चाहिए जब भी आप, आप कोई कंपनी का फाइनेंशियल देखते हैं। अगर हम कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो बेसिकली तो ये एक लॉस मेकिंग कंपनी है और लगातार लॉस में ही चल रही है। जैसे मैंने मेंशन किया था, आप जोमेटो को भी देखेंगे तो उसका भी कुछ ऐसा ही आपको नज़र आएगा। ये सब जो स्टार्टअप्स होते हैं या जो न्यू एज बिजनेस होते हैं ये लॉस मेकिंग होते हैं because ये अपने जो पैसे हैं वो काफ़ी एडवर्टाइजमेंट पे बहुत खर्चा करते हैं। मतलब Zomato is become a household name, everybody knows about it, K F C सब सब जानते हैं इनको, तो ये अपने एडवर्टाइजमेंट पे बहुत पैसा खर्चा करती हैं। एंड इनका ये रहता है कि आज जब ये एडवर्टाइजमेंट में खर्चा करेंगे तो बच्चा बच्चा इनके मॉडल को समझेगा और जानेगा, तो आने वाले समय में ये प्रॉफिटेबल हो सकती हैं। तो ये सब विजनरी कंपनीज होती हैं। अगर आपका इतना बड़ा विजन है और आप में होल्डिंग कैपेसिटी है तो ही आप ये सब कंपनीज में पैसा लगाइए। और जैसे मैंने मेंशन किया, ये ipo का जो प्राइस बैंड था, ये तभी भी जब ipo आया था तभी भी बहुत प्रीमियम वैल्यूएशंस पे ये ipo को लिस्ट कराने की कोशिश की गई थी। तो ये सब चीज़ें हमें ध्यान में रखनी चाहिए। अगर आपके पास ये कंपनी है, ipo के टाइम से मिली है, तो होल्ड एंड कंटिन्यू करिए। ऐसी ये कंपनी का अगर आप बिजनेस मॉडल देखें और जैसे इनके प्रमोटर्स हैं, अगर आप इनको देखेंगे तो ये हो सकता है ये अगली Jubilant foodworks बने, लेकिन ये सब होने में टाइम लगेगा। अगर because company के नेट प्रॉफिट नेगेटिव, आप कह सकते हैं कि प्रॉफिट तो है ही नहीं, कंपनी एक लॉस मेकिंग कंपनी है, तो इनके ईपीएस भी आपको नेगेटिव में नज़र आ रहे हैं। कंपनी के कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखिए थ्री इयर्स में थ्री परसेंट है। और कंपनी के अगर हम रिजर्व्स और बोरोइंग्स चेक करें तो कंपनी के रिजर्व्स नेगेटिव में हैं और कंपनी पे बोरोइंग्स भी हैं। तो ये भी एक पॉइंट आपको अलर्ट करना चाहिए। ये कंपनी के पास रिजर्व्स तो है नहीं, लेकिन कंपनी ने लोन डेट लेके रखा हुआ है। और डेट, लेकिन एक चीज़ और है कि जो डेट है ये इनका मार्च 2020 के कंपैरिजन में मार्च 2021 में एक डिक्लाइन नज़र आया है। अगर हम कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स को देखें तो प्रमोटर्स के पास 62.91% का स्टेक है, एफ I I's के पास 7.86% का है, डी I I's के पास 4.82% का है और पब्लिक होल्डिंग 24.4% की है। तो प्रमोटर्स के पास अगला बिग स्टेक जो है वो पब्लिक के पास है। जब भी कोई स्टॉक में पब्लिक होल्डिंग ज़्यादा रहती है वो स्टॉक वॉलेटाइल रहता है और ऑपरेटर एक्टिविटी ये सब स्टॉक्स में ज़्यादा रहती है। देखिए, Devyani international एक अच्छी कंपनी है, जब उसका बिजनेस मॉडल को कंसिडर करते हैं। प्रॉफिट मेकिंग कंपनी ये नहीं है, कंपनी को प्रॉफिट में आने में टाइम लगेगा। कोविड का इम्पैक्ट इनके बिजनेस मॉडल पे नज़र आया था, तो ये सब चीज़ों से रिकवर होने में आपने देखा था, मैंने Jubilant फूड भी रिसेंटली अपने चैनल पे कवर किया था, मैंने बताया था कि पहले इस कंपनी के पास कोई बोरोइंग्स नहीं थी, but because of the Covid का इम्पैक्ट आपने Jubilant फूड में भी देखा कि उनके बोरोइंग्स बढ़ गई हैं। तो ये सब जो बिजनेस मॉडल थे इन पे सब पे इम्पैक्ट आया था because of Covid, and Devyani international is no such exception. लेकिन अगर आपका विजन लॉन्ग टर्म का है और आप में होल्डिंग कैपेसिटी है तो आप ये स्टॉक में, आपकी प्रीवियस होल्डिंग है तो आप इसमें कंटिन्यू कर सकते हैं। आने वाले समय में जैसे जैसे कंपनी के फाइनेंशियल्स इंप्रूव होंगे आप stock price में एक अपसर्ज देखेंगे। लेकिन छोटी कंपनी है तो उतना ही पैसा लगाइए जितना मतलब आप, अगर आपका नुकसान होता है तो आप उसको बर्दाश्त कर सकते हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। Do like, share and subscribe to my youtube channel for more such content. Instagram का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप मुझे वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं। आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे वहाँ पे भी पूछ सकते हैं। Thank you.